हाय मेरे JKT and welcome to educaptain channel once again. तो भैया 40 दिन TOP College IN की हमारी जो सीरीज है वो बहुत ही अच्छे से फ्लो में आ चुकी है और मुझे लगता है आप लोग अभी भी फ्लो में नहीं आए हो। तो मेरे भाइयों और बहनों प्लीज थोड़ा सा फ्लो में आ जाओ भाई। डोमेन्स को इतना मतलब इतना कम नहीं हाँकना। मैं आपको कितना कह रहा हूँ, मैं आपको 2-3 घंटे देने को तो नहीं कह रहा, मैं आपको कह रहा हूँ आप दिन में आधा एक घंटा भी दो, मैक्स टू मैक्स एक घंटा भी दो अकाउंट्स को और एक घंटा दो इकोनॉमिक्स को, भाई आपका डोमेन्स का बेड़ा पार हो जाएगा, ये मेरी गारंटी है। तो प्लीज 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 फ्लो में आ जाइए। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है डेवलपमेंट एक्सपीरियंस। क्या है? Development experience. डेवलपमेंट एक्सपीरियंस में आपके दो चैप्टर आ जाते हैं, एक आ जाता है Indian economy on the eve of independence और दूसरा आ जाता है इंडियन इकोनॉमी 1950 टू 1990। तो आज की video में हम सिर्फ और सिर्फ उन दोनों चैप्टर्स का करेंगे, इकोनॉमिक रिफॉर्म जो है हम नेक्स्ट video में कर लेंगे, ठीक है। तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं हमारा। लेकिन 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 लाइक ऑलवेज अगर आप लोगों ने अभी तक TELEGRAM चैनल ज्वाइन नहीं करा है Accounts and Eco Ki Mehfil, भाई it is high time join कर लो, नहीं तो नहीं तो नहीं तो भाई आप लोग बाद में मतलब कोई देयर इज नो हार्म ना इन ज्वाइनिंग, कोई पैसा तो हम मांग नहीं रहे हैं, ठीक है। आपको सिर्फ इतना कह रहे हैं TELEGRAM चैनल पे आओ, आपको सारा कंटेंट, सारी पीडीएफ्स, वहां पर आपके डाउट्स क्लियर होंगे, सब कुछ वहीं पर होने वाला है, ठीक है। तो जल्दी से आ जाइए। चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे क्वेश्चंस के साथ। तो सबसे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, एकदम मतलब फील आ जाती है केबीसी वाले अमिताभ बच्चन की ना, आपकी स्क्रीन पर ये रहा, थोड़ा भारी आवाज हो, आपकी स्क्रीन पर ये रहा, ठीक है, सॉरी आ जाओ। Arrange the statements given below in the correct order according to, उसको क्या हो गया, हाँ जी, तो अरेंज द, अच्छा ये क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर वाले डेट के अकॉर्डिंग, ईयर के अकॉर्डिंग बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप लोगों को करेक्ट सीक्वेंस में डालने हैं, मतलब जो पहले हुआ वो पहले, जो बाद में हुआ वो बाद में। तो आपको अगर ईयर्स नहीं पता, जैसे टिस्को 1907 में आया था, Tata iron and steel corporation, ठीक है, स्विस कैनाल आया था आपका 1869 में आया था, फर्स्ट सेंसस 1881 में हुआ था, रेलवे 1850 में हुआ था। तो डी, डी से एक ही ऑप्शन स्टार्ट हो रहा है, लो इतना सोचना ही नहीं। लेकिन फिर भी यार देखो, अब बच्चे बोलेंगे सर एक आइडेंटिफाई कर ले तो हो जाएगा, नहीं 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 नहीं, आपको सारे आइडेंटिफाई करने, आपको कैसे पता चलेगा वो एक कौन सी पोजीशन पे आ रहा है। तो नहीं आओ, आपको सारे ईयर्स याद होने चाहिए। हाँ, एक आधा मिस हो जाए तो आपका ऑप्शन मैच होने के चांसेस ज्यादा है कि आप उस आंसर तक पहुंच जाओगे, अगर एक आधा नहीं आता तो, ठीक है। बाकी मेनली जो है ये आपका सारे ईयर्स याद होने चाहिए और यही आते हैं, ले देकर आप देखोगे रिपीटेड यही हो रहे हैं, ठीक है जी। तो D then B then C A, D B C A, ठीक है। अगले पे चलते हैं हमारा, that is arrange the statements given below in the correct order of occurrence. अब जिस ऑर्डर में हुई थी, अगेन देखो क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर वाले क्वेश्चन है और ये सारे प्रीवियस ईयर वाले हैं, मैं घर पे नहीं बना कर लाया, सारा मैं प्रीवियस ईयर वाला डेटा लेकर आया हूं आपके लिए। तो फर्स्ट इंडस्ट्रियल पॉलिसी रेजोल्यूशन, अब बच्चों को लगेगा 1956, नहीं 1948 था first. Establishment of planning commission 1950, कार्वे कमेटी 1955, ठीक है, न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी 1991, ठीक है, तो ये होता है आपका। अब उसके बाद कार्वे कमेटी 1955 था या 1956 था, बट हार्डली मैटर्स क्योंकि हमारा पता चल जाएगा इससे। फर्स्ट ये हो गया one A B then D C, A B D C, A B D C ये रहा, A B D C B option में हमें दे रखा है, अगर ईयर्स आपको नहीं पता है। अब मैं इसमें थोड़ा सा डाउटफुल हूँ, 1956 था या 1955 था, ठीक है जी, हाँ सॉरी 1955 था, 1956 तो वो था आपका second policy resolution industrial policy, तो 1955 था, ठीक है। बट अगर डाउटफुल भी हो तो फिर भी मोर और लेस आपको पता चल जाएगा, ठीक है। उसके बाद अगले क्वेश्चन पे आते हैं, which planning objective aimed at assuring the ensuring the benefit of economic prosperity to reach the poor sections of population also. कौन सा ऐसा आपका जो है प्लानिंग ऑब्जेक्टिव है जो इंश्योर करता है कि बेनिफिट जो है वो मतलब सब बंदों तक पहुंचे, ठीक है, वो है आपका इक्विटी। इक्विटी इंश्योर करता है ना कि भाई ग्रोथ हो रही है, मॉडर्नाइजेशन हो रही है, सेल्फ रिलायंस हो रहा है, लेकिन अगर वो बेनिफिट, वो प्रोस्पेरिटी अगर हर एक बंदा हमारी इकोनॉमी का नहीं इंजॉय कर रहा तो ये कहीं ना कहीं गलत है, ठीक है। अगला, arrange the following events relating to India in the chronological sequence. अब ये जो है हमें सीक्वेंस में डालना है इनको। जैसे अगर मैं बात करूं एडवेंट ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन 1960, ठीक है, setting up of planning commission 1950, setting up of village and small scale industry committee जो कि कार्वे कमेटी ही थी 1955, first industry policy resolution 1948 and NABARD था आपका 1982, ठीक है जी। तो अब अगर हम इसको डालें, देखो पहला ही आइडेंटिफाई हो जाएगा पहले से ही कि सबसे पहले कौन सा हुआ था इनमें से, सबसे पहले यही दिख रहा है मेरे को डी वाला, तो D B C A E, D B then उसके बाद सी ए ई, मैच कर गया, कर गया मैच। तो अगर जिन बच्चों को प्रॉब्लम सर डेटा याद करेंगे नहीं करें, ईयर्स याद करेंगे नहीं, ईयर्स वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत ज्यादा important, data not so important क्योंकि क्वेश्चन देखने को नहीं मिले थे, आएंगे भी तो केस स्टडी में आएंगे, तो डेटा आपको केस स्टडी में मिल जाएगा। अगला, the policy aimed at replacing और सब्सटीट्यूटिंग इंपोर्ट्स विद डोमेस्टिक। अब यहां पर पॉलिसी बोला उसने, goal of five year plan नहीं बोला, तो आंसर हो जाएगा इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन। कई बच्चे बोलेंगे सर सेल्फ रिलायंस में भी तो था, but self reliance is the goal of five year plan, ठीक है, पॉलिसी ये थी हमारी। Choose the correct option among the following to identify negative impact of commercialization of agriculture during British rule in India. तो भैया नेगेटिव इंपैक्ट ऑफ कमर्शियलाइजेशन क्या हुआ था? Massive unemployment of the farmers, deindustrialization of the economy, industries का तो कोई लेना देना नहीं है, adverse impact on self sufficiency, of the village economies in India and drain of Indian wealth to Britain. तो इसमें जो है हमें आइडेंटिफाई करना है among the following to identify negative impact of commercialisation of agriculture during British rule in India. तो इसका आंसर हो जाएगा adverse impact on self sufficiency of village economies in India. भैया जो सेल्फ सुफिशिएंसी जो थी हमारे पास, जो थी हमारे पास, हम इतना प्रोड्यूस कर लेते थे कि भैया हमारा खुद का गुजारा हो जाता था, हम किसी पे डिपेंडेंट नहीं थे फॉर फूड। लेकिन, लेकिन कमर्शियलाइजेशन की वजह से कि भाई बाहर बेचो, बाहर बेचो, बाहर बेचो, ठीक है, कैश क्रॉप्स बनाओ, ठीक है, ऐसे में हमारी सेल्फ सुफिशिएंसी बहुत ज़्यादा जो है अफेक्ट हुई थी, ठीक है। अनएम्प्लॉयमेंट हम नहीं कह सकते कि मैसिव अनएम्प्लॉयमेंट ऑफ फार्मर्स, वो तो, अ, जब हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री हमारी डी इंडस्ट्रियलाइज हुई थी तब उससे अनएम्प्लॉयमेंट देश में बढ़ी थी, बट कमर्शियलाइजेशन से फार्मर्स ने कोई फार्मिंग थोड़ा छोड़ दी थी, ठीक है। अ, drain of Indian wealth to Britain, तो ये भी नहीं बोलेंगे हम, क्योंकि यहाँ पर फार्मिंग की बात हो रही है, फार्मिंग की वजह से तो इनफैक्ट हमारा पैसा आ रहा था, जो एक्सपोर्ट सरप्लस हुआ था हमारा, क्योंकि रॉ मटेरियल्स बाहर जाते थे, ठीक है। तो मोस्ट प्रोबेबल आंसर इज यहाँ पर सी पार्ट। अगर आपको लगता है नहीं सर ये नहीं होना चाहिए तो कमेंट में जरूर लिखना, ठीक है भाई, ग-, भाई मेरे से भी गलती हो सकती है, सिंपल सी बात है। Consider the statements, almost 60% of population lived in villages on the eve of independence, ठीक है। इंडिया वाज सेल्फ सफिशिएंट, आपको आइडेंटिफाई करना है करेक्ट और कौन सी इसमें स्टेटमेंट्स हैं। India was self sufficient in food grains during pre British India, ये ट्रू है, ठीक है। 60% population lived in villages on the eve of independence, नहीं 60 नहीं था, ज्यादा है, ठीक है। Britishers encourage capital goods industry in India, नहीं, कैपिटल गुड्स इंडस्ट्री क्यों एनकरेज करेंगे, वो तो अपनी इंडस्ट्रीज में लेकर जाना चाहते थे ना raw materials. India was major exporter of finish goods on the eve of independence, on the eve of independence major importer था फिनिश गुड का, तो ये भी गलत हो गया, ठीक है। टिस्को वाज एस्टेब्लिश्ड इन 1907, तो B and E is your correct answer. TISCO जो है 1907 में ही आया था। India was self sufficient in food grain, बिल्कुल ठीक है। 60% ऑफ पॉपुलेशन नहीं थी, ज्यादा थी, नियर अबाउट 75-80%। Who among the following estimated, अच्छा ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इनमें से कितने लोगों ने जो है, अ, एस्टिमेट किया था India per capita income during colonial period? V K R V Rao, yes. Dadabhai Naoroji, yes. तो आंसर हो गया both A and B. Karl Marx ने नहीं करा था, कार्ल मार्क्स तो, अ, आई गेस, अ, इकोनॉमिस्ट था, तो उसने कुछ और किया था, वो उसकी थ्योरी आप आगे जाके ग्रेजुएशन में पढ़ोगे, ठीक है जी। तो ये होता है हमारा। अच्छा, इसमें कई बच्चों को लगता है sir V K R V Rao answer होना चाहिए क्योंकि उसी के तो एस्टिमेट्स काउंट हुए थे, लेकिन यहाँ पर काउंट की बात तो कर ही नहीं रहा, वो कह रहा है किसने अटेम्प्ट किए थे, किसने एस्टिमेट किए थे। तो ये जो है मेरे को, मेरे को बच्चों ने ही करेक्ट कराया था हमारी लाइव क्लासेस में, ठीक है जी, कि जब मैं उनको ये प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस करवा रहा था तो मैंने लाइव क्लासेस में जब ये क्वेश्चन कराया तो बच्चों ने करेक्ट कराया, नहीं सर आप गलत हो। तो मेरे को बहुत अच्छा लगा जब बच्चों ने मुझे करेक्ट करवाया, मेरे को बहुत खुशी होती है क्योंकि बच्चे अटेंटिव हैं, ठीक है जी।
तो अगर आप उन बच्चों का पार्ट बनना चाहते हो तो आप लोग हमारा Avengers Batch जो है वो ज्वाइन कर सकते हो, जिसमें हम जो है ये क्वेश्चंस के साथ साथ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस भी कराते हैं। उसके अलावा ग्रूमिंग करते हैं, ठीक है जी, मेंटरशिप जो है पर्सनल दी जाती है, ठीक है, पर्सनल एज इन ये नहीं कि one on one, but one on one, जो है प्रॉपर डाउट सपोर्ट दिया जाता है उनको, ठीक है। प्लस कोई भी क्वेरी हो तो ऑब्वियसली यार देखो स्पेशल अटेंशन तो मिलेगी, दैट इज सो ऑब्वियस। तो आप लोग भी हमारे Avengers Batch का पार्ट बन सकते हैं, जिसमें हमारे तीन बैच थे। अब हमारा जो प्लेटिनम है वो क्लोज हो चुका है क्योंकि उसमें इनफ बच्चे आ चुके हैं। अब हम जो है हमारा सिर्फ एसेंशियल और गोल्ड ओपन है जो कि 999 एंड 2499 प्राइस के साथ इन फीचर्स में अवेलेबल है। उसके अलावा अगर मैं बात करूं सबसे इंपॉर्टेंट है इसमें एसेंशियल्स, मतलब ये तो लेना ही बनता है। इसमें मॉक्स आपको देने पड़ेंगे क्योंकि बिना मॉक्स के आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में नहीं बैठ सकते हैं। और मॉक्स में educaptain बहुत वेराइटी ऑफर करता है, मतलब डोमेन में टॉपिक वाइज अलग, फुल लेंथ अलग, उसके अलावा वर्बल हो गया, CUET हो गया, CUET जनरल टेस्ट हो गया, उसके अलावा आपका, अ, I P मैट हो गया, क्राइस्ट हो गया, N M I M S हो गया, जिप मैट हो गया, जो चाहिए आपको वो मिलेगा जिस भी एंट्रेंस एग्जाम में हो। प्लस कोई बच्चा कहता है सर मुझे मैथ्स और वो भी दे दीजिए आप जीटी, ठीक है जी, तो उसके लिए उसका गोल्ड बैच जो है वो अवेलेबल है, वो ज्वाइन कर सकता है। और कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप ऐप डाउनलोड करो प्ले स्टोर से, उस पर पूछ सकते हो। प्लस डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में आपको व्हाट्सएप नंबर मिल जाएगा, उस पर भी आप पूछ सकते हैं, ठीक है। तो एक बार जरूर देखो यार, एक बार जरूर देखो, मनी बैक गारंटी ऑफर चल रहा है भाई, कोई नहीं देता, मान जाओ बात। चलो अगले पे आ जाओ। डी इंडस्ट्रियलाइजेशन, अब ये सेकंड चैप्टर से स्टार्ट हो गया। Deindustrialisation was a major setback pertaining to which Indian industry? कौन सी इंडस्ट्री को सबसे ज्यादा अफेक्ट हुआ था? हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री को सबसे ज्यादा अफेक्ट हुआ था, ठीक है जी, हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री को सबसे ज्यादा जो है अफेक्ट हुआ था। अगला question, dash is the term use for policy which promote setting up of an upper limit of land that could be owned by an landlord. इसका आंसर क्या हो गया? लैंड सीलिंग। लैंड सीलिंग में एक लिमिट लगा देते थे कि भाई इससे ज्यादा लैंड एक इंडिविजुअल फार्मर या फिर बंदा ओन नहीं कर सकता। Prior to establishment of British rule, which of the following was true regarding the Indian economy? तो इसमें से कौन सा ब्रिटिश रूल से पहले establishment of British rule, which of the following was true regarding Indian economy? Indian economy के लिए क्या ट्रू है ब्रिटिश रूल के आने से पहले? Prior, India had independent economy, true है। Livelihood of Indian, uh, people was mainly based on agriculture, true है। Indian handicraft, textile and metallic work enjoyed worldwide, तो all of the above is your correct answer, all of the above is your correct answer, sorry for that, ठीक है। चलिए अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। देख रहे हो यार, बहुत देखो इकोनॉमिक्स में टाइम का तो कोई इशू है नहीं, थ्योरी क्वेश्चन है, आते हैं तो सेकंड्स में हो जाएंगे। If Britain was ruling imperial power, India was its colony बोलते हैं हम उसको, ठीक है, जहां पर, अ, कॉलोनाइजेशन, कॉलोनाइजेशन एक प्रोसेस होता है जिसमें एक कंट्री, एक इकोनॉमी दूसरी इकोनॉमी को अपनी कॉलोनी बना लेती है और उसके इकोनॉमिक और पॉलिटिकल अफेयर्स को कंट्रोल करती है।
Tax reforms are concerned with the reforms in the government taxation and public expenditure policy collectively known as. Tax reform किस रिफॉर्म्स में आते हैं आपके, मतलब गवर्नमेंट टैक्सेशन और पब्लिक एक्सपेंडिचर फिस्कल पॉलिसी किसमें आते हैं? फिस्कल पॉलिसी में, collectively known as fiscal policy. कई बच्चे बोलेंगे सर लिबरलाइजेशन, तो लिबरलाइजेशन नहीं बोलेंगे यार, लिबरलाइजेशन तो वो वन टाइम था, ये ओवरऑल पूछ रहा है कि हर बार ही टैक्स रिफॉर्म किसमें आते हैं, ठीक है। Tax reforms are concerned with the reforms in the government taxation and public, uh, expenditure policy collectively known as, इनको कलेक्टिवली क्या बोलते हैं। उसके बाद at present there are only dash industries under compulsory licensing, ये थोड़ा वैसे हो गया बट ये भी आपके बुक में दे रखा है। छह इंडस्ट्रीज जो हैं करंटली अब अंडर लाइसेंसिंग है, आर्म्स एंड एम्यूनिशन हो गया, इंडस्ट्रियल एक्सप्लोसिव हो गया, ठीक है, उसके अलावा आप लोगों का लिकर हो गया, टेबैको हो गया, ऐसे हैं कुछ छह हैं। The term, uh, occupational structure refers to, occupational structure refers to, uh, productivity of workers in different sector, contribution of different sectors to GDP, distribution of working person across different industries and sectors. तो आंसर हो गया सी पार्ट। ऑक्यूपेशन स्ट्रक्चर का मतलब है कितने परसेंट जनता जो है, वर्कफोर्स जो है, कौन से, अ, सेक्टर में काम कर रही है, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी, उसको बोलते हैं ऑक्यूपेशनल, अ, स्ट्रक्चर। ठीक है, देख रहे हो आप कैसे कैसे क्वेश्चंस आ रहे हैं, इजी क्वेश्चंस हैं बट अगेन पढ़े हो तभी इजी लग रहे हैं। During pre-independence era, which of the following was not a feature of India's agriculture? Pre-British नहीं बोल रहा, प्री, oh, सॉरी, प्री-इंडिपेंडेंस बोल रहा, प्री ब्रिटिश, ब्रिटिश नहीं बोल रहा। 85% of population derive livelihood from agriculture. Agriculture productivity was low. अब यहाँ पर नॉट बोला उसने, not. Prevalence of various systems of land settlement, most farmers owned the land they cultivated. तो इसका आंसर हो जाएगा डी पार्ट। इंडिपेंडेंस से पहले फार्मर्स के पास तो लैंड था ही नहीं, जमींदार्स को दे दिया था, ठीक है, जमींदार्स को दे दिया था ना, तो most farmers own the land they cultivated नहीं, they do not own the land they cultivated. The significant estimates of pre independent India's national per capita income were given by, अब इसमें आ गया सिग्निफिकेंट, किसके बढ़िया माने गए थे, तो वो हो गया हमारे वी के आर वी राव। कौन हो गए? V K R V Rao. The idea that cultivators will take more interest in the increasing output was the basis of which of the policies given below. तो इसमें से the idea that cultivators will take more interest in increasing output was on the basis of land to tiller. Land to tiller का ऑब्जेक्टिव था कि अगर हम एक्चुअली में जो लैंड पे काम कर रहा है, टिल कर रहा है, अगर हम उसी को लैंड दे देना तो ओनरशिप जब उसके पास आ जाएगी तो वो और ज्यादा इंटरेस्ट लेगा अपने काम में। What was the main motive of British rule in India? British rule का मेन मोटिव क्या था? To prepare and install industrial plants in India, making India as an importer of raw material, to reduce country to being a raw material supplier for Great Britain, expanding modern industrial base, making India an exporter of materials to England. नहीं, तो आंसर हो गया इसमें सी पार्ट, भैया एक्सपोर्टर ऑफ रॉ मटेरियल्स बनाना था अपनी इंडस्ट्रीज के लिए।
अब अगेन मैच द फॉलोइंग वाले क्वेश्चन बहुत देखने को मिलेंगे। First five year plan launched in 1951, तो ए का 4 ऑप्शन नहीं दे रखे, अपनी तरफ से बना रहा हूं मैं, ठीक है। Establishment of planning commission 1950, B का 1, इंडस्ट्रियल पॉलिसी रेजोल्यूशन 1956, सी का 3, कार्वे कमेटी डी का और सी का 2 है, सॉरी इंडस्ट्रियल पॉलिसी नहीं ठीक है, और सी का डी का 2 है, डी का 2 है। कार्वे कमेटी 1955 में आई थी। Arrange the following in chronological order of their existence. Incorporation of Tata Iron and Steel Company, लो फिर वही सेम ही आ रहे हैं, देख रहे हो आप। Introduction of railways, year of great division 1869। तो सबसे पहला कौन सा हो गया आपका? बी। बी से कौन सा स्टार्ट हो रहा है? दो हो रहे हैं। बी के बाद डी भी है, अब थर्ड वाला देख लो, थर्ड पे कौन सा आना चाहिए? B D then A C, B D A C आपका D part is the correct answer. Years नहीं पता, ये नहीं कर पाओगे, याद रखना, ठीक है जी। तो that's all for the video. I hope आपको ये जो है, अ, वैल्यू एडिशन वाली वीडियो लगी होगी कि भाई सर मजा आया, पर पता चल गया कि अब कैसे लेवल की तैयारी हमें करनी है, ठीक है। इतनी भी मुश्किल थ्योरी नहीं है, इतने भी बड़े-बड़े आंसर आपको रटने नहीं है, ये पहले सोचना। बोर्ड्स की तैयारी अलग होती है, इसकी तैयारी अलग है। यही मैं डे वन से बच्चों को बोलता हूँ। जो बच्चे बोलते हैं ना सर डोमेन्स तो हमने कर रखे हैं, नो डाउट कर रखे हैं, लेकिन वो कंसेप्ट देखो आप क्या पूछ रहे हैं, वो क्या मांग रहा है आपसे, ठीक है। तो ऐसे ही वीडियोस आप लोगों के लिए बनाता रहूंगा, CUET तक साथ नहीं छोड़ूंगा, आपने भी मेरा साथ नहीं छोड़ना है। TELEGRAM चैनल ज्वाइन कर लो, कमेंट्स में अपने आंसर बता देना कितने ठीक हुए कितने गलत हुए, और TELEGRAM चैनल में मेरे से कम्युनिकेट करो, ठीक है। चलो तो मिलते हैं हम आपको नेक्स्ट video में, तब तक के लिए bye bye, take care and have fun.